नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है chamatkari totke YouTube चैनल में। इस चैनल में हम आपको दिखाते हैं chamatkari totke, चमत्कारी समाधान, बहुत सारी ऐसी रोचक जानकारी जो आपके जीवन की हर तरह की परेशानी और कठिनाई को दूर कर देती है। तो दोस्तों, सबसे पहले chamatkari totke YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे वीडियोस को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, पचास साल बाद बना है सावन के पांचवें सोमवार का विशेष संयोग पूर्णिमा। सात अगस्त को शिवलिंग पर चढ़ाएं ये चीजें, खत्म हो जाएंगे सारे जन्मों के दुर्भाग्य। दोस्तों, इस बार भगवान शिव का प्रिय मास सावन में 50 साल बाद विशेष संयोग बना रहा है। महत्वपूर्ण बात यह है कि इस बार सावन में सोमवार से इस माह की शुरुआत हो रही है और समापन भी सोमवार को ही होगा, जो कि भक्तों को काफी शुभ फलदायक देने वाला है। सात अगस्त को रक्षाबंधन यानी कि सावन पूर्णिमा के दिन समापन होगा। अक्सर सावन में चार सोमवार होते हैं, लेकिन इस बार पांच हैं। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि सावन महीने के प्रत्येक सोमवार को शिव की पूजा तथा इस दिन व्रत रखने और भगवान शिव के ध्यान से विशेष लाभ प्राप्त होता है। ये सब भगवान शिव की प्रसन्नता के लिए किया जाता है। व्रत में भगवान शिव का पूजन करके एक समय ही भोजन किया जाता है। साथ ही साथ गले में गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण करना भी शुभ माना जाता है। सावन का पांचवा सोमवार बड़ा ही महत्व लेकर आया है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन भक्ति पूर्वक शिव की पूजा करने से शत्रुओं पर विजय मिलती है। कार्य क्षेत्र एवं जीवन के दूसरे क्षेत्रों में आने वाली बाधाओं का निवारण होता है। जीवन पर आने वाले संकट टल जाते हैं। इस दिन भगवान शिव की पूजा करने से दाम्पत्य जीवन में आपसी प्रेम और सहयोग बढ़ता है। आर्थिक परेशानियों में कमी आती है तथा जीवन पर आने वाले संकट से भगवान शिव रक्षा करते हैं। पांचवें सोमवार को श्री त्र्यंबकेश्वर की पूजा की जाती है। इसमें रुद्राभिषेक, लघु रुद्री, मृत्युंजय या लघु मृत्युंजय का जाप करना जरूरी होता है तथा गंगा जल, दूध, दही, शहद, घी, शर्करा व पंचामृत से बाबा भोले का अभिषेक कर वस्त्र, यज्ञोपवित्र, श्वेत और रक्त चंदन, भस्म, श्वेत मदार, कनेर, बेला, गुलाब, पुष्प, बिल्वपत्र, धतूरा, बेल, फल, भांग आदि चढ़ाए जाते हैं। उसके बाद घी का दीपक जलाना चाहिए उत्तर दिशा में। पूजा करने के बाद आरती कर क्षमार्चन करें। कहते हैं कि सावन के पहले सोमवार को शिवजी को एक मुट्ठी कच्चे चावल चढ़ाएं, इससे शिव भगवान प्रसन्न होते हैं। सावन के दूसरे सोमवार को शिवजी को एक मुट्ठी सफेद तिल चढ़ाने चाहिए। तीसरे सोमवार को mahadev के शिवलिंग रूप को एक मुट्ठी खड़े मूंग अर्पित करें। चौथे सोमवार को शिवलिंग पर एक मुट्ठी जौ चढ़ाएं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि सावन के आखिरी सोमवार को शिवलिंग पर एक मुट्ठी सत्तू चढ़ाना चाहिए। सत्तू चढ़ाने से सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और मनुष्य के जीवन में परेशानियों का अंत हो जाता है। दोस्तों, चंदन को बेहद पवित्र माना गया है। कहा जाता है इसे लगाने से दिमाग शांत रहता है। भगवान शिव को भी चंदन बेहद प्रिय है, इसीलिए भोले शंकर को चंदन का तिलक करना चाहिए। भगवान शिव की पूजा में हल्दी एक विशेष महत्व रखती है। इसे भगवान को अर्पित करने से भगवान शिव जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें कि हल्दी को स्त्रीलिंग माना गया है, इसीलिए हल्दी को शिवलिंग पर ना चढ़ाएं। आप हल्दी का उपयोग माता पार्वती को तिलक करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों, धतूरा और बेलपत्र। भगवान शिव को बेलपत्र और धतूरा बहुत पसंद है। सावन के सोमवार और शिवरात्रि पर इन्हें चढ़ाने से भगवान अपने भक्त की हर मुराद पूरी करते हैं। भोले शंकर को प्रसन्न करने के लिए इत्र भी चढ़ाया जाता है। इत्र भी भोले शंकर को बहुत पसंद है। तो दोस्तों, विधिवत श्रावण पूर्णिमा को पूजन करने से सभी अनिष्ट, अकाल मृत्यु और बाधाओं से मुक्ति मिलती है तथा हमारा जीवन, कुटुंब, धन धान्य, समस्त सुख समृद्धि, ऐश्वर्य से परिपूर्ण होता है। तो दोस्तों, ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि पांचवें सोमवार को विशेष संयोग बन रहा है और इस सोमवार के दिन विधिवत पूजा करने से आपके सारे दुर्भाग्य खत्म हो जाएंगे। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में हमें जरूर बताएं। हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। देखते रहिए chamatkari totke YouTube channel. दोस्तों, क्लिक कीजिए बेल आइकन पर, जिससे कि आपको हमारे सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहेंगे। जुड़े रहिए chamatkari totke के साथ।